नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि cinzan plus tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, cinzan plus tablet को कैसे लेना चाहिए और cinzan plus tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि cinzan plus tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। सिनज़ैन प्लस एक ब्रांड नेम है। cinzan plus tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। cinzan plus tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन सिनार्जिन 20 एमजी और डाइमेनहाइड्रिनेट 40 एमजी होता है। cinzan plus tablet का उपयोग चक्कर आने की समस्या को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा cinzan plus tablet का उपयोग सफर में जी मिचलाना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना आदि समस्याओं को रोकने के लिए या ठीक करने के लिए भी cinzan plus tablet का उपयोग किया जाता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में cinzan plus tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में cinzan plus tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे बदहजमी होना, सिरदर्द होना, नींद ज़्यादा आना, मुंह में सूखापन होना, पेट में दर्द होना और पेट में बेचैनी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि cinzan plus tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। cinzan plus tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर cinzan plus tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। यदि आप सफर में चक्कर आना, जी मिचलाना या उल्टी आने की समस्या को रोकने के लिए cinzan plus tablet को लेते हैं तो cinzan plus tablet को सफर में जाने से दो घंटे पहले लेना रिकमेंडेड होता है। cinzan plus tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको cinzan plus tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि cinzan plus tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। cinzan plus tablet के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और cinzan plus tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि cinzan plus tablet को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींद ज्यादा आ सकती है। पार्किंसंस डिजीज होने पर और लिवर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर cinzan plus tablet को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना cinzan plus tablet को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए cinzan plus tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को cinzan plus tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। video को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको video पसंद आया तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका cinzan plus tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।